Hey guys welcome to my channel Hub Study Point. मैं अमित कुमार, आप मेरे चैनल Hub Study Point को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो यह video UPSSSC PET के लिए ग्राफ और तालिका पर आधारित क्वेश्चन है। मैं लगातार आपको ग्राफ और तालिका पर वीडियो प्रोवाइड करा रहा हूँ। आप बार बार जो है प्रश्नों को देखें, अभ्यास को देखें। और यह UPSSSC PET 2024 यानी 24 अगस्त 2021 के सेकंड शिफ्ट में आया हुआ यह क्वेश्चन है। और यह दोनों ही क्वेश्चन इक्यासी से लेकर पचासी तक और छियासी से लेकर के नब्बे तक यह क्वेश्चन की श्रृंखला है। और 24 अगस्त 2021 के UPSSSC PET में यह क्वेश्चन आया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर एक रेखा चित्र दिया है। सीमेंट का कुछ विभिन्न वर्षों के दौरान उत्पादन मिलियन टन में दर्शाया गया है। इसका अध्ययन करें और प्रश्नों का उत्तर दें। यह क्वेश्चन जो है दिया हुआ है। तो ये ग्राफ दिया हुआ है 2009 से 2010, इस तरह से आप देख पा रहे हैं। 2009 से 2010, 2021 से 2011, 2010 से 2011, 11 से 12, 12 से 13, इस तरह से 2019 से 20 तक यह दिया हुआ है। ठीक है, और यह जो है इतना मिलियन टन उत्पादन दिए हुए हैं यह। ठीक, तो चलिए पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि पहले क्वेश्चन में कि अधिकतम उत्पादन स्तर किस वर्ष घटा है। ठीक है, तो ऐसा कौन सा वर्ष है जिसमें सबसे ज़्यादा घटा है, यह आपसे पूछा जा रहा है। तो अब देखें, ये तो बढ़ा है तो ये तो हो नहीं सकता। ठीक है, ये तो बढ़ा है, यह भी बढ़ा है तो ये भी नहीं होगा। ठीक है, यहाँ पे घटा है लेकिन इतनी यहाँ पे देख रहे हैं कितना घटा है, तो अट्ठावन से पचपन हुआ है, मतलब तीन ही तो घटा है। और यहाँ पर फिर ये बढ़ा है, बढ़ा तो हमको बढ़ा वाला नहीं देखना है, घटा वाला हुआ यहाँ पर हमको देखना है। ठीक है, तो अब अट्ठानवे से अगर देखें तो अट्ठानवे से साठ में यहाँ पर काफ़ी जो है घटा हुआ है, यानी कितना मिलियन टन घट गया है, अड़तीस मिलियन टन घटा हुआ है। यहाँ भी घटा है लेकिन साठ से पचपन हुआ है, और साठ से पचपन मतलब केवल पाँच मिलियन टन घटा हुआ है। और यहाँ पर आप लगातार बढ़ रहा है, यहाँ पे फिर घटा है यानी केवल दस, तो घटा केवल एक यहाँ पर, चार जगह यहाँ पे घटा हुआ दिखाई दे रहा है, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर। तो सबसे ज़्यादा घटा कहाँ है, अट्ठानवे से साठ, यानी 2015-16 में। ठीक है, तो 2016 15-16 में उत्पादन क्या हुआ है, घटा है और तेज़ी के साथ घटा है। ठीक है, तो हमारा आंसर हो जाएगा 2015-16, यानी बी वाला हमारा आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। <clears throat> चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि उत्पादन में पिछले वर्ष की तुलना में, पिछले वर्ष की तुलना में वर्ष कौन सा ऐसा वर्ष है जिसमें अधिकतम वृद्धि हुई है, क्या हुई है, अधिकतम वृद्धि दर्ज की गई है। तो आइए देखते हैं कि अधिकतम कौन सा वर्ष है जिसमें सबसे ज़्यादा वृद्धि जो है दर्ज देखने को मिला है। ठीक है, तो वृद्धि की बात हो रही है तो यहाँ पर अगर हम वृद्धि देखें तो यहाँ पर बहुत मामूली सा वृद्धि है तो इसको आपको नहीं लेना है, अधिकतम वृद्धि देख, देखना है। यह भी बहुत ज़्यादा वृद्धि नहीं है। यहाँ से अगर देखें, यहाँ से लेकर यहाँ तक, यहाँ पे वृद्धि ज़्यादा देखने को यहाँ पर मिल रहा है। तो पचपन से कितना हो गया? नब्बे, पचपन से नब्बे हो गया तो कितनी की वृद्धि है? तो घटा दीजिए पाँच, और दस में से पाँच निकल गया पाँच, और यहाँ बचा आठ यानी तीन, यानी पैंतीस की वृद्धि यहाँ पर देखी जा रही है। ठीक है, यहाँ पर कितनी वृद्धि है? केवल आठ, नब्बे से अट्ठानवे हो गया, आठ हो गया। यहाँ तो घटा है तो ये नहीं देखना है, यहाँ भी घटा है तो ये भी नहीं देखना है। यहाँ पर अगर देखें तो ये फिर बढ़ा है तो पचपन से लेकर के अस्सी तक यह बढ़ गया है, तो यहाँ पे पच्चीस जो है बढ़ गया है, और अस्सी से नब्बे दस बढ़ा है, यहाँ पे घटा है तो ये नहीं देखना है, तो हमको केवल बढ़ा हुआ वाला ही हिस्सा देखना है। तो यहाँ पे पूछा क्या है कि पिछले वर्ष की तुलना में कौन सा ऐसा वर्ष है जिसमें अधिकतम वृद्धि देखने को मिला है। तो अधिकतम वृद्धि देखने को मिला है यहाँ पर दो हज़ार तेरह चौदह में। दो हज़ार तेरह चौदह वालों में सबसे ज़्यादा बढ़ा है, जो पिछले वर्ष की तुलना में सबसे ज़्यादा बढ़ गया है। ठीक है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? दो हज़ार तेरह चौदह। ठीक है, जो पिछले वर्ष की तुलना में अड़तीस बढ़ गया है। ठीक है, प्रथम तीन वर्ष के दौरान औसत उत्पादन था। तो प्रथम तीन वर्ष के दौरान औसत उत्पादन आपसे पूछा जा रहा है कि प्रथम तीन वर्ष के दौरान जो है औसत उत्पादन दर यहाँ पर क्या रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम देखें तो प्रथम तीन वर्ष मतलब, तो प्रथम तीन वर्ष एक ये हो जाएगा, एक ये हो जाएगा, एक ये हो जाएगा, यानी एक साल, दो साल और ये पहले तीन साल, यानी बयालीस, चौवालीस और अट्ठावन। तो इन सभी को आपको ऐड कर लेना है और इसका औसत निकाल लेना है। तो आप जानते हैं कि औसत बराबर क्या होता है कि सभी का योग और बटे कुल संख्या। ठीक है, सभी का योग बटे कुल संख्या। तो बयालीस, चौवालीस और अट्ठावन इन सभी को हम क्या कर लेंगे, ऐड कर लेंगे और ऐड करने पर ये आ जाएगा आपका एक सौ चौवालीस और कुल संख्या तीन है, तीन से हम भाग देंगे, तीन चौक बारह और ये हो जाएगा दो बचेगा, तीन अट्ठे चौबीस, यानी अड़तालीस मिलियन टन हो जाएगा। तो हमारा आंसर हो जाएगा अड़तालीस मिलियन टन। तो अड़तालीस यानी मिलियन टन यानी हमारा सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सीमेंट का अधिकतम उत्पादन दर्ज हुआ है, कौन सा ऐसा वर्ष है जिसमें सीमेंट का उत्पादन जो है सबसे ज़्यादा हुआ? तो सीमेंट का उत्पादन वर्ष हमको देखना है कि सबसे ज़्यादा कहाँ पर हुआ है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर सीमेंट का सबसे ज़्यादा उत्पादन आप देख पा रहे हैं यहाँ अट्ठानवे पे है, यानी कौन सा वर्ष है? तो 2014-15 वाले में सबसे ज़्यादा उत्पादन वर्ष रहा है। ठीक है, और यह अट्ठानवे मिलियन टन का उत्पादन, तो 2014-15, ठीक है, तो 2014-15 मतलब हमारा आंसर क्या हो जाएगा, बी वाला करेक्ट हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर हम अगला देखते हैं। तो वर्ष 2011-12 के दौरान उत्पादन तो 2011-12 के दौरान उत्पादन वृद्धि प्रतिशत पिछले वर्ष की तुलना में कितना था, कितना वर्ष यहाँ पर 2011-12 पिछले वर्ष की तुलना में पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो 2011-12 कहाँ है, तो 2011-12 ये रहा है, इसका कितना अट्ठावन मिलियन टन है और पिछले वर्ष की तुलना में तो पिछला वर्ष कितना है, चौवालीस है, तो कितना प्रतिशत बढ़ गया यह आपसे पूछ रहा है। तो मैंने आपको कई बार बताया है कि जब भी प्रतिशत वृद्धि पूछे तो आपको लिखना क्या है, अंतर बटे पिछले पिछले वर्ष का जो आंकड़ा होगा वह लिखेंगे और इंटू में सौ से मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो अंतर कितना है, तो चौवालीस से अट्ठावन यानी यह आपका आठ और छः चौदह का अंतर है और बटे में पिछले वर्ष का आंकड़ा लिखेंगे यानी चौवालीस और इंटू में क्या कर लेंगे, सौ कर लेंगे। दो से काट लेंगे तो दो से इसको अगर काटेंगे तो दो सते चौदह और ये हो जाएगा आपका बाईस, यानी सात सौ बटे आ जाएगा आपका बाईस। तो सात सौ बटे बाईस इसको आप सॉल्व कर लोगे तो यह आ जाएगा आपका इकतीस दशमलव आठ प्रतिशत। ठीक है, तो इकतीस दशमलव आठ प्रतिशत की क्या हो जाएगी, बढ़ोतरी हो जाएगी। तो हमारा आंसर हो जाएगा इकतीस दशमलव आठ प्रतिशत, यानी ए वाला हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा। चले क्वेश्चन नंबर अगला देखते हैं। तो यहाँ पे एक निर्देश दिया गया है, एक ग्राफ दिया हुआ है एक वस्तु एक्स के आयात को। तो यह एक वस्तु एक्स है जिसके आयात को यह अलग-अलग वर्षों में यहाँ पर ग्राफ में दिखाया गया है। ठीक है, और यह जो दिया है आयात को, इसको करोड़ में दिखाया गया है, सात सौ करोड़, नौ सौ करोड़, बारह सौ, बारह सौ, तेरह सौ और दो हज़ार। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं कि दो हज़ार यहाँ पे कह रहा है दो हज़ार चौदह पंद्रह से पंद्रह सोलह, तो दो हज़ार चौदह पंद्रह आपका ये रहा और दो हज़ार पंद्रह सोलह ये रहा। के दौरान यक्स के आयात में प्रतिशत वृद्धि, तो वही यहाँ पे, यहाँ भी वही पूछ रहा है कि प्रतिशत वृद्धि आपसे पूछा जा रहा है। तो प्रतिशत वृद्धि बराबर हमने आपको अभी बताया क्या होता है कि अंतर बटे पिछला वर्ष, पिछले वर्ष का जो आंकड़ा होगा वह लिखेंगे और सौ से क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई। तो यहाँ पर 900 से कितना हो गया, 1200, यानी कितने का अंतर दिख रहा है आपको, 300 का अंतर दिख रहा है, नौ तीन बारह यानी 300 अंतर है, और पिछला वर्ष यानी 900 और इंटू हो जाएगा आपका 100। ठीक है, तो दो जीरो तीन सौ से इसको काटेंगे तो ये तीन हो जाएगा, यानी ये आ जाएगा तैंतीस सही एक बटे तीन या तैंतीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत। तो तैंतीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत यानी हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, बी वाला करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि सभी वर्षों के लिए वर्ष दर सभी वर्षों के लिए वर्ष दर, वर्ष एक्स के आयात दर, वर्ष यक्स के आयात की वृद्धि का औसत बताइए। सभी वर्षों का यहाँ पे औसत पूछा जा रहा है कि सभी वर्षों का यहाँ पे हमारा औसत वृद्धि क्या हो जाएगा। तो औसत वृद्धि पूछा है, ध्यान में रखेंगे। यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है, औसत वृद्धि पूछा जा रहा है, ठीक है। तो औसत वृद्धि हमको यहाँ पर निकालना है। तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर वृद्धि कितना हुआ है, तो यहाँ पे 700 से यहाँ पर अगर देखें यहाँ पर और यहाँ पर तो 7 से 900 हो गया, 200 की वृद्धि हुई है। यहाँ पर 300 की वृद्धि हुई है, यहाँ पर 0 की वृद्धि हुई है, यहाँ पे 100 की वृद्धि हुई है और यहाँ पर अगर देखें तो 1300 से 2000 हो गया है, यानी 700 की वृद्धि देखी जा रही है। तो ये वृद्धि है, ठीक है। और औसत वृद्धि पूछा है, तो औसत वृद्धि पूछा है, औसत वृद्धि पूछा तो हम सभी वृद्धि को क्या करेंगे, जोड़ देंगे। 200 प्लस 300 प्लस 0 प्लस 100 और प्लस 700, सभी को ऐड करके जितने वर्ष हैं तो 1 2 3 4 5 6 जितनी संख्या है उतने से हम क्या करेंगे, भाग दे देंगे। तो 1 2 3 4 5, 5 संख्या, 5 से हमने भाग दे दिया तो 3 और 2 5, 5 और 1 6, 7 6 तेरह सौ, तेरह सौ बटे पाँच। अब इसको हम सॉल्व कर लेंगे तो यह हो जाएगा पाँच दूने दस और पाँच छंग तीस, यानी दो सौ साठ करोड़ आ जाएगा। कितना आ जाएगा, तो दो सौ साठ करोड़ आ जाएगा। तो हमारा आंसर हो जाएगा ए वाला करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, विगत कितने वर्षों तक यक्स का आयात यक्स के औसत आयात से अधिक था? तो यक्स के औसत आयात से अधिक था, यह आपसे पूछा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 88, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 88 में विगत कितने वर्षों तक यक्स का आयात यक्स के औसत आयात से अधिक था? ठीक है, तो औसत आयात से अधिक था, तो पहले हम इनका औसत निकाल लेते हैं। इनका औसत, तो ये जो औसत निकाला गया है ये वृद्धि निकाला गया है, ध्यान में रखें, ठीक है। तो इसका हम निकाल लेते हैं। <clears throat> तो औसत अगर हम निकालेंगे तो हम सभी वर्षों को, ठीक है, ये औसत निकाल रहा हूँ, वो हमने जो निकाला औसत वृद्धि था, यानी वृद्धि का औसत था, ठीक है। तो इन सभी को सात सौ, सात सौ, इन सभी को क्या कर लेना है आपको, ऐड कर लेना है, ठीक है। तो सात नौ सात सोलह, सोलह और बारह अट्ठाईस, अट्ठाईस और बारह चालीस, चालीस और तेरह तिरपन, तिरपन और यहाँ पर तिरसठ यानी तिहत्तर यानी सात हज़ार तीन सौ हो जाएगा। तो टोटल आ गया तिहत्तर सौ और बटे कितने वर्ष हैं टोटल, छः है, छः से आप भाग दे दोगे तो ये आ जाएगा बारह सौ सोलह दशमलव छः छः प्रतिशत, सॉरी करोड़, इतना करोड़ आ जाएगा। ये औसत आ गया सभी वर्षों का, ठीक है, ये सभी वर्षों का क्या आ गया, औसत आ गया। अब आपसे पूछा है कि ऐसे कितने कितने वर्ष हैं जिनका आयात औसत से ज़्यादा है, औसत से ज़्यादा है। तो ये देखिए औसत से क्या है ये, तो यहाँ पर अगर देखें तो ये औसत से कम है तो ये नहीं होगा, ठीक है, ये वर्ष नहीं होगा। ये भी औसत से कम है, ये भी नहीं होगा, ये भी औसत से कम है दोनों, तो ये भी नहीं होंगे, ये भी कट गए। तेरह सौ और ये यानी 2017-18 और 2018-19, यही दो वर्ष ऐसे हैं जिनका औसत से यानी बारह, औसत मतलब 1216 से, तो 1216 से केवल दो ही हैं जो अधिक हैं, यानी एक 1300 है और एक 2000 है, यानी केवल संख्या में ऐसे कितने हैं तो दो हैं, ठीक है। यक्स के औसत आयात से, तो यक्स के औसत आयात से अधिक आयात और यक्स के औसत आयात से कम आयात के वर्षों का अंतर। तो अभी हमने देखा कि औसत जो आयात है उसकी संख्या कुल कितनी है, अधिक, तो अधिक वालों की संख्या कितनी है, दो हैं। और ऐसे चार वर्ष ऐसे हैं, ये चार वर्ष ऐसे हैं जिनका औसत औसत से कम है, ठीक है। तो औसत से औसत से कम वर्षों की संख्या कुल कितनी है, चार, और औसत से अधिक कितने हैं, दो हैं। तो इनका अंतर पूछ रहा है, तो चार माइनस दो बराबर दो, यानी हमारा आंसर क्या हो जाएगा, दो वर्ष, ठीक है। तो अधिक आयात और कम आयात वाले वर्षों का अंतर आपसे पूछा जा रहा है। अगला क्वेश्चन, 2018-19 के दौरान यक्स के आयात में प्रतिशत वृद्धि सभी वर्षों के एक्स के आयात के उसके औसत से कितनी है। तो औसत से पूछा जा रहा है कि यह कितनी है 2018-19 का। तो 2018-19 का हम पहले आंकड़ा देख लें और औसत ध्यान में रखिएगा, औसत हमारा कितना है तो ये आप देख पा रहे हैं औसत कितना है, तो इसको लिखा रहने देते हैं, तो इसको मैं इरेज कर देता हूँ। चलिए देखते हैं। तो 2018-19 वर्ष ये रहा, तो 2018-19 की बात कर रहा है कि 2018-19 के दौरान एक्स के आयात में, ठीक है, तो 2018-19 के आयात कितना है, 2000 है, ठीक है, 2018-19 का जो आयात है वह कितना है, 2000 है। आयात कितना है, 2000 है। तो कह रहा है कि इसके आयात में प्रतिशत वृद्धि सभी वर्षों के यक्ष के औसत आयात से कितनी है। तो औसत आयात हमने ऑलरेडी निकाला हुआ है, औसत हमारा कितना आया है, बारह सौ सोलह दशमलव छः छः आया है। तो इन प्रतिशत वृद्धि पूछा जा रहा है, तो प्रतिशत वृद्धि बराबर आप जानते ही हैं फार्मूला कि अंतर, अंतर अब इन दोनों का अंतर, यानी हम क्या निकाल लेंगे, 2000 में से बारह सौ सोलह दशमलव छः छः घटा लेंगे और बटे में हम क्या रखेंगे, औसत वाला रखेंगे कि क्योंकि तुलना औसत से की जा रही है, तो बारह सौ सोलह दशमलव छः छः और इंटू सौ कर लेंगे। इसको घटा लेंगे तो घटाने पर यह आ जाएगा आपका सात सौ तिरासी, ठीक है, सात सौ तिरासी दशमलव तीन चार आ जाएगा।
और बटे में आ जाएगा आपका बारह सौ सोलह दशमलव छः छः और इंटू सौ। इनको सॉल्व करने पर यह आ जाएगा, सॉल्व हम कर लेंगे तो यह आ जाएगा चौंसठ दशमलव तीन आठ प्रतिशत। तो कैलकुलेशन है, कैलकुलेशन आपको सॉल्व करना पड़ेगा। तो चौंसठ दशमलव तीन आठ प्रतिशत हो जाएगा, यानी हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, डी वाला यहाँ पे आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये रहा UP triple S C PET के लिए जो कि ग्राफ और तालिका से संबंधित क्वेश्चन है। तो जितने भी ग्राफ व तालिका से क्वेश्चन है, हम लगातार आपको वीडियो प्रोवाइड करा रहे हैं। आप मेरे चैनल को देखते रहिए, बने रहिए मेरे साथ। जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं हो जाता तब तक आपको मैं यहाँ पे प्रोवाइड कराता रहूँगा, ठीक है। और उसके बाद जब एग्ज़ाम हो जाएंगे तो UP triple S C PET द्वारा जो भी आगे एग्ज़ाम कंडक्ट कराएंगे उसके लिए भी आपको वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा। तब तक आप स्वस्थ रहिए, सावधान रहिए। जय हिंद।